हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि बच्चों को आई एम ओ की प्रिपरेशन कैसे कराएं तो सबसे पहले मैं आपके कहना चाहोगी जो भी उनका मैक्स का स्लेबर्स है वो पूरा कवर करा लें तो इसके बाद आफ रिफ्रे इसके प्रैक्टिस करवा सकते हैं मैक्स की प्रैक्टिस कम वर्ग बुक की इसके प्रैक्टिस करवा सकते हैं और ये Know Your IQ Max इसी ये भी काफी अच्छी MTG की बुक इसके भी प्रैक्टिस करवा सकते हैं तो इसके और साथ में आपको reasoning की reasoning की भी बुक की प्रैक्टिस करवानी है reasoning सबसे master max की बुक के लिए मुझसे सारे Olympiard exam होते हैं, cyber होते हैं NSA होते हैं, सब में reasoning में इसके बाद बच्चे को MTG की basic books cover करवानी है फिर इसके बाद previous year के paper RTP मिलती है आप देख सकते हैं, ये previous year इसके paper है, वो बच्चों को cover करवाना है लोग जित्ती practice करता है पहले तो बिना timer के आप करवा सकते हैं फिर एक बाद बिना timer के बच्चा कर लेता है तो फिर timer set करके इसके practice करवानी है तो इसमें actual जैसे papers होते हैं वैसे ही papers होते हैं और अगर ये भी practice कर लेता है बच्चा तो मैंटल मैक्स की जित्ती practice कर ले क्योंकि क्लास विफ में तो timing बहुत कम होता है और मलब बाग के grade में भी IMO में बच्चों को mostly कम टाइम लगता है तो मैंटल मैक्स की जित्नी practice करेगे तो ये काफी उनके लिए helpful रहेगा exam के टाइम में और आप चाहे तो SOF Olympia trainer का subscription भी ले सकते हैं ये नेसेसरी नहीं है लेकिन अगर आपको लगता है तो ये online ही सारी practice उसमें हो जाती है और बच्चों का पूरा उसमें आ जाता है review आ जाता है कि वाओ किसमें भी एक है किसमें इसमें practice की ज़रत है और मैं आप से कहना चाहूँ कि practice must है जितना ही practice कराएगे बच्चे को इतना अच्छा रहता है और अगर आपको कुछ भी query रहती है इस से related तो आप मुझे comment box में रिख सकते हैं I will try to reply you अगर आपको मेरा वीडियो पसन आता है तो please subscribe to my channel and like my video and share it Thank you so much